Welcome friends, आप सभी का स्वागत है हमारे इस YouTube channel SSC exam preparation में। आज इस वीडियो में हम हिस्ट्री का पार्ट वन करेंगे, जो कि हमारे आने वाले SSC CGL एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यहाँ से क्वेश्चंस आने की चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं। तो दोस्तों, अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम और भी इस तरह के वीडियोज़ बनाते रहें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा सबसे फर्स्ट क्वेश्चन है, तहकीक हिंद नामक पुस्तक की रचना करने वाला अल्बेरूनी किसके काल में भारत आए? तो तहकीक हिंद नामक पुस्तक की जो रचना की थे, किए थे वो महमूद गजनवी के काल में भारत आए थे, उनका नाम था अल्बेरूनी। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, हिजरी सन का आरंभ कब से हुआ? तो हिजरी सन का आरंभ 622 ईस्वी से हुआ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थ्री, किस सुल्तान के शासन काल में चहल या चालीस गुलामों के दल का संगठन था? तो इल्तुतमिश के शासन काल में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर, अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की तीसरी लड़ाई में किसको पराजित किया? तो अहमद शाह अब्दाली ने पानीपत की तीसरी लड़ाई में मराठों को पराजित किया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फाइव, वैदिक काल में शासन का प्रधान राजा होता था, जबकि उसकी सहायता करने वाला सर्वाधिक महत्वपूर्ण पदाधिकारी कौन होता था? तो जो राजा की सहायता करता था सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण पदाधिकारी वो होता था पुरोहित। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्स, कल्पसूत्र की रचना किसने की थी? नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवन, मराठा साम्राज्य का दूसरा प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो मराठा साम्राज्य का दूसरा प्रवर्तक बालाजी विश्वनाथ को कहा जाता है। नेक्स्ट, अकबर के विरुद्ध युद्ध करने वाली प्रसिद्ध रानी चांद बीबी का संबंध किस राज्य से था? तो चांद बीबी, रानी चांद बीबी का संबंध अहमदनगर से था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, हम्पी किस नदी के उत्तरी तट पर स्थित है? तो हम्पी तुंगभद्रा नदी के उत्तरी तट पर स्थित है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर टेन, तुजुके बाबरी जो कि हमारा क्या है? तो बाबर की आत्मकथा, ये किस भाषा में लिखित है? तो तुर्की भाषा में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर इलेवन, सातवीं सदी के प्रारंभ में किस शैव संत ने सर्वप्रथम तमिल साहित्य के लिए संगम शब्द का प्रयोग किया? तो तिरुनावुक्करासु नय यानी कि अप्पार ने। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, इबादत इबादत खाना जो है ये किस, इसके विषय में आप क्या जानते हैं? तो इबादत खान इबादत खाना अकबर द्वारा निर्मित एक भवन है जहां वह विभिन्न धर्मों के विद्वानों के साथ चर्चा करते थे। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, वह चालुक्य राजा कौन था जिसने हर्षवर्धन को नर्मदा नदी के तट पर पराजित किया था? तो वो राजा था पुलकेशिन टू। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, विजयनगर साम्राज्य की प्रशासनिक व्यवस्था में शिष्ट क्या था? तो विजयनगर की प्रशासनिक व्यवस्था में शिष्ट एक भू राजस्व था। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, किस दिल्ली सुल्तान ने घोषणा की थी कि राजा का कोई सगा संबंधी नहीं होता? तो अलाउद्दीन खिलजी ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, सम्राट हर्षवर्धन ने दो महान धार्मिक सम्मेलनों का आयोजन किया था। कौन कौन से वो धार्मिक जो सम्मेलन हुए थे वो कहाँ कहाँ हुए थे? तो कन्नौज और प्रयाग में। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों में से कौन नहर प्रणाली का जनक माना जाता है? तो नहर प्रणाली का जनक माना जाता है फिरोज तुगलक। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर एटीन, माउंट आबू के दिलवाड़ा के मंदिर किस स्थापत्य काल कला की उच्च कोटि के नमूने हैं? तो दिलवाड़ा मंदिर जो है भारत के जैन स्थापत्य कला के नमूने हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, सत्रह सौ तिरानवे में किसने राजधानी दिल्ली के निवासियों का कत्ले आम का हुक्म दिया था? तो नादिर शाह ने। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, प्रसिद्ध ग्रंथ ललित विस्तार का संबंध किस धर्म से है? तो ललित विस्तार का संबंध बौद्ध धर्म से है। तो आज के लिए बस इतना ही। ऐसे ही और भी क्वेश्चंस के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि हम जो भी अपलोड करें उसके आपको अपडेट्स मिलते रहें। Then bye and take care.